नमस्कार friends, welcome to my channel. और आज हम देखेंगे कि व्यक्तिवाद क्या है और व्यक्तिवाद दर्शन के रूप में क्या है। तो व्यक्तिवाद यानी कि INDIVIDUALISM, तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, समाज में हम दो अस्तित्व देखते हैं, जैसे व्यक्ति और राज्य। तो व्यक्ति जो होता है उनको मिलाकर ही कोई राज्य या समाज बनता है। व्यक्ति किस चीज़ का प्रतीक होता है? स्वतंत्रता का। हर व्यक्ति अपने विकास के लिए स्वतंत्रता चाहता है। और राज्य किस चीज़ का प्रतीक होता है? शक्ति का, यानी राज्य अधिक से अधिक शक्ति का संग्रहण करना चाहता है। तो इन दोनों चीज़ों को मिलाकर समाज बनता है। तो राजनीतिक दर्शन के रूप में व्यक्तिवाद का स्वरूप क्या है? व्यक्ति यानी कि एक, इसको व्यष्टि भी कहते हैं, और राज्य का मतलब है समष्टि यानी कि समूह, जो बहुत सारे व्यक्तियों से मिलकर बनता है। तो व्यक्तिवादी दर्शन इस चीज़ में बिलीव करता है, वो राज्य की अपेक्षा व्यक्ति को ज़्यादा महत्व देता है। और व्यक्तिवादी दर्शन का ये तर्क है कि इस संबंध में वो कहना चाहता है कि राज्य का उद्देश्य व्यक्ति का कल्याण करना ही होता है और ऐसी परिस्थितियों का निर्माण करना होता है जिससे व्यक्ति का सर्वांगीण विकास हो। व्यक्ति अगर विकास करता है तो समाज भी स्वाभाविक तौर पर विकास करेगा, क्योंकि व्यक्तियों से मिलकर ही समाज का निर्माण होता है। तो व्यक्तिवादी दर्शन इस बात पर विश्वास करता है, इस बात में बिलीव करता है कि व्यक्ति को ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलनी चाहिए। और कई बार ऐसा होता है, ऐसा देखा गया है कि राज्य गलत होता है और व्यक्ति सही होता है, किंतु राज्य और समाज उनकी नहीं सुनते। व्यक्ति को जो भी कहना है, उनके विचार क्या है, उनको सुना जाना चाहिए। और हो सकता है उनके विचार बहुत रेलेवेंट हो, बहुत ही वास्तविक हो, पर कई बार उनकी बातें नहीं सुनी जाती और उन्हें दबा दिया जाता है। इसके कई उदाहरण हमने अतीत में देखे हुए हैं। और राजनीति विज्ञान के अंतर्गत अगर बात की जाए तो सुकरात इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। सुकरात ने उस समय के मान्यताओं का और इसका विरोध किया तो उसको सुकरात को विष का प्याला दे दिया गया और उनकी जान ले ली गई। तो इस तरह से क्या होता है कि व्यक्ति जब अपनी बात कहना चाहता है तो उसको राज्य और समाज, राज्य के द्वारा दबा दिया जाता है। तो ये नहीं होना चाहिए, उनकी बातें सुनी जानी चाहिए। और हो सकता है उसमें फ्यूचर की कुछ अच्छी बातें वो बता रहा हो, कुछ रेलेवेंट बातें बता रहा हो। तो बेसिकली व्यक्तिवाद या INDIVIDUALISM इंडिविजुअल को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देता है और कहता है कि राज्य से ज़्यादा इम्पोर्टेंट व्यक्ति है, क्योंकि उसको अच्छे व्यक्तियों को और उनके सबों को मिलाकर ही एक समाज या राज्य तैयार होता है, बनता है। तो आज मैंने इस दर्शन के रूप में देखा है, आगे इसके बारे में और जानेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much, bye bye.